हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है thebest. आज मैं आपको जिस प्रोडक्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ ये है patanjali का दिव्य कुटजारिष्ट। सबसे पहले हम बात करते हैं कुटजारिष्ट होता क्या है। कुटजारिष्ट बनाई गई दवाई है जो पेट से संबंधित परेशानियों को दूर करती है। जिन लोगों को भी ये समस्या रहती है कि वो खाना खाते हैं, उनका खाना जैसे ही खाया वैसे ही मोशन आ गया, वैसे ही जाके उनको टॉयलेट में बैठना पड़ता है, तो उस संदर्भ में ये बनाई गई दवाई है कुटजारिष्ट, जो कि पेट की जो इस तरह की परेशानी होती है उसे दूर करती है। तो ये patanjali का दिव्य कुटजारिष्ट कैसे काम करता है? वैसे तो मार्केट में कई सारे अन्य कंपनियों की भी कुटजारिष्ट दवाइयाँ हैं, लेकिन patanjali की अधिकतर लोग दवाइयाँ लेते हैं। तो क्या patanjali की कुटजारिष्ट दवाई वाकई इफ़ेक्टिव है? IBS की प्रॉब्लम को दूर करने का जो ये दावा करती है, पेट से संबंधित परेशानियों को दूर करने का दावा करती है, क्या ये सही में इफ़ेक्टिव है या गलत है? तो उसी चीज़ के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो patanjali का दिव्य कुटजारिष्ट है इसकी मैं बता देता हूँ, ये आपको 450 ml का मिल जाता है, जो कि आपको 80 या 90 रुपये में ईजिली आपको मिल जाता है। आप देख सकते हैं इसका प्राइस यहाँ पे मेंशन है 88 रुपीज़ है, यानी कि वही 80 या 90 रुपये में आपको मिल जाता है। तो 88 रुपीज़ का प्राइस है। एंड इसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें मेन इंग्रेडिएंट जो होता है होता है कुर्जा कुर्जा है, डाक्सा है, मुनक्का है और भी कई सारे इंग्रेडिएंट इसके अंदर हैं। एंड ये जो दवाई है इसे लेने का जो तरीका होता है दोस्तों, वो चार चम्मच पानी और चार चम्मच चार चम्मच जो है ये दवाई आपको लेना होता है। और दवाई लेने के बाद आधे घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं होता है। ये आपको खाना खाने के बाद दिन में दो बार या फिर हो सकता है अगर ज़्यादा परेशानी है तो दिन में तीन बार लेने के लिए कहा जाता है। तो ये आप किसी भी कंपनी की ले सकते हैं। तो ये दावा करती है कि पेट की जो आंतों से संबंधित बीमारियाँ, आंतें कमज़ोर हो जाती है, खाना हज़म नहीं हो पाता है, जैसे ही खाया टॉयलेट में जाके बैठना पड़ता है, बार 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 मोशन आते रहते हैं, जितनी बार खाते हैं उतनी बार मोशन आते हैं, तो उस संदर्भ में बनाई गई दवाई है। तो patanjali की ये दवाई जो मेरे एक फ्रेंड ने ली थी तो उसके ऊपर जैसा इफेक्ट आया तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर रिव्यू बनाना चाहिए ताकि सब लोगों को इस दवाई के बारे में पता रहे। तो ये जो कुटजारिष्ट दवाई है दोस्तों, ये patanjali की मेरे फ्रेंड ने काफ़ी दिन तक यूज़ किया और जब उसने लगभग 10 से 15 दिन यूज़ करने के बाद जो उसकी प्रॉब्लम थोड़ी थी, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम थी, वो इस कुटजारिष्ट patanjali के दिव्य कुटजारिष्ट से उसकी परेशानी और ज़्यादा बढ़ गई। मतलब कि जो उसको मोशंस कम आते थे वो उससे ज़्यादा आने लगे। जब उसने डॉक्टर से कंसल्ट किया पसंद patanjali के वैद्य से, तो उन्होंने कहा हो सकता है कि आपको आ गए होंगे, आप इसके साथ और भी दूसरी दवाई ले लो, ऐसा तो नहीं होता है, पर ये दवाई नुकसान नहीं करती, इस तरह से बोला। लेकिन जब मेरे फ्रेंड ने यूज़ किया इसे तो उसको कुछ ज़्यादा ही मोशंस आने लग गए, मतलब पहले की तुलना में कहीं ज़्यादा। तो इस दवाई को जब उसने स्टॉप कर दिया तब भी उसके मोशंस नहीं रुके, बल्कि पहले से और ज़्यादा विस्तार उसकी परेशानी हो गई। ठीक है दोस्तों, और तो ये patanjali का दिव्य कुटजारिष्ट जो उसने मुझे बताया, कह रहा है मैंने लिया मगर मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। हाँ, अदर कंपनी का उसने लिया तो उसे फ़ायदा दिखा, लेकिन patanjali के इस दिव्य कुटजारिष्ट में तो अगर आप patanjali का दिव्य कुटजारिष्ट लेने जा रहे हैं तो सावधानी से लें, डॉक्टर के कंसल्ट पे लें, ऐसे ही आप ना ले लें। patanjali के वैद्य से पूछ के अच्छी तरीके से लें। अगर आपको ज़रा सा भी लगता है सूट नहीं करता है तो फिर आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, इसे आप छोड़ दीजिए। चार चम्मच पानी के साथ इसे लेना होता है, चार चम्मच ही दवाई लेना होता है। एंड दवाई का तो वैसे जो रिजल्ट आया मेरे फ्रेंड के ऊपर वो मैंने आपको बता दिया, बस बाकी आपकी मर्ज़ी है आप कौन सी मेडिसिन लेना चाहते हैं नहीं लेना चाहते। बाकी पेट से संबंधित समस्याओं के लिए आपको इमीडिएटली किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए और डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही आपको दवाई लेनी चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये जो patanjali का दिव्य कुटजारिष्ट है ये उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है जितना कि ये दावा करता है। तो ये दावे के अकॉर्डिंग ये कुटजारिष्ट उतना इफेक्टिव नहीं है दोस्तों। तो आपको जो भी दवाई लेनी है सोच समझ के अपने हिसाब से लीजिए। तो ये एक ऑनेस्ट review जो कि मैंने मेरे फ्रेंड ने यूज़ किया उसके बाद मैंने आपको बताया। तो आपको मेरे review कैसा लगा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much दोस्तों।